TYBMS SEM 6 और TYBMS SEM 5 के रिवैल्यूएशन केसेस के रिजल्ट्स कब आएंगे? तो बेसिकली बता दूं कि Mumbai University ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे TYBMS SEM 6 और TYBMS SEM 5 के जो रिवैल्यूएशन केस के रिजल्ट्स है उसको आज के दिन डिक्लेयर कर दिया हुआ है। तो जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है BMS SEM 6 75 25। तो that is means Mumbai University ने एक लार्ज क्वांटिटी में या अमाउंट में आपके रिजल्ट्स को डिक्लेयर किया है। यहाँ पे देख सकते हो टोटल 10 पेजेस के रिजल्ट्स यहाँ पे Mumbai University ने डिक्लेयर कर दिया हुआ है। तो that is means आपका जो रिवैल्यूएशन केसेस का रिजल्ट था वो आ चुका हुआ है। यहाँ पे देख सकते हो 572 जो रिवैल्यूएशन केसेस के रिजल्ट्स है वो यहाँ पे मिल जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के एक, एक से ज़्यादा सब्जेक्ट्स होते हैं तो वो भी यहाँ पे Mumbai University ने अपलोड कर दिया हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हो कि आज के डेट पे Mumbai University ने इसको डिक्लेयर किया हुआ है। अब आपको आपकी क्राइटेरियाज मालूम है, क्योंकि ये 75-25 का यहाँ पे रेशियोज है, तो आपको जो भी मार्क्स यहाँ पे मिले हैं ये सब आपके एक्सटर्नल बेसिस पे यानी कि 75 मार्क्स के बेसिस पे है, राइट। तो जिन बच्चों को थर्टी फाइव, सॉरी, 30 मार्क्स मिल गए हैं वो बच्चे पास हो चुके हैं, या मोर देन 30 मिल चुका है वो बच्चे यहाँ पे पास हो चुके हैं। और जिन बच्चों को अब तक 30 मार्क्स नहीं मिले हुए हैं, ठीक है, ऐसे बच्चे अभी भी अनसक्सेसफुल क्राइटेरियाज में आते हैं। तो अब ये बच्चे क्या फिर से रिवैल्यूएशन कर सकते हैं या इनको ATKT का फॉर्म फिल करना पड़ेगा? तो यस, अगर आपने एक बार रिवैल्यूएशन किया हुआ है तो Mumbai University के पॉलिसी की आ, ये है कि आप दोबारा रिवैल्यूएशन नहीं कर सकते हो। तो that is means आपका ये रिवैल्यूएशन केस का रिजल्ट है, तो अब आपको ATKT का फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा और ATKT के एग्जाम देने पड़ेंगे। तो कब ATKT के रिजल्ट्स या सॉरी ATKT का फॉर्म आएगा? तो मैं आपको बता दूं कि जो ATKT का फॉर्म है वो बहुत सारे कॉलेजेस शायद चालू कर देती है, ठीक है, या अगर आपका ATKT का फॉर्म नहीं चालू होगा आपके कॉलेजेस में तो that is means फिर आपको वेट करना होगा for the month of September, ठीक है। तो सितंबर में आपके जो ATKT के फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएंगे, या तो उससे पहले भी हो सकता है, लेकिन कॉलेज आपको अपडेट करेगा कि आपके ATKT के फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, तो आपको ATKT के फॉर्म फिलअप करने पड़ेंगे, ठीक है। और जो आपके एग्ज़ाम होंगे वो कभी होंगे, वो नवंबर में होंगे या अप्रैल में होंगे। तो अगर आपने फॉर्म सितंबर में भरा हुआ है तो that is means आपके जो एग्ज़ाम्स है वो अक्टूबर नवंबर मंथ में होंगे, यानी कि दिवाली के पहले जो सेशंस के एग्ज़ाम्स होते हैं, यानी कि सेमेस्टर 5 के जो एग्ज़ाम्स होते हैं उसी ड्यूरेशंस में सेम सेमेस्टर 6 के भी पेपर्स को कंडक्ट किया जाएगा। देखिए ये ATKT बच्चों के लिए होता है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि बहुत सारे जो बच्चे हैं उनको 30 मिल चुका है और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको 30 नहीं मिला हुआ है। तो अभी आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ATKT का फॉर्म भर के आपको फिर से ATKT exam की प्रिपरेशन करनी पड़ेगी।
और मैं बता दूं कि जिन बच्चों को ए टी के टी में मतलब ऑपरेशनल रिसर्च हो गया या कोई अदर ऐसे सब्जेक्ट्स हो गए, अगर आपको नहीं समझ में आता है तो इस पर मैंने कम्प्लीटली पेपर सोल्यूशन बताया हुआ है, आप पेपर सोल्यूशन फॉलो कीजिए, ठीक है। आपको डेफिनेटली वो वीडियो समझ में आएंगे, पेपर सोल्यूशन समझ में आएंगे, ताकि आप अपने ए टी के टी के एग्जाम को सही तरीके से क्रैक करके यहाँ पे सेमेस्टर सिक्स का डिग्री ले सको, यानी कि आप ग्रेजुएट हो सको, राइट। तो ऐसे बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, जैसे कि आपके टैक्स के सब्जेक्ट्स हो गए, राइट, आपके ऑपरेशनल रिसर्च हो गए, और साथ ही साथ आपको पेपर सोल्यूशन भी मिल जाएगा इन पीडीएफ फॉर्मेट, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है। डिफरेंट टाइप के जो आपकी कैटेगरीज है, जिसमें आपके मार्केटिंग आते हैं, एचआर आता है और फाइनेंस आते हैं, तो आपके जो पेपर सोल्यूशंस है 2023, 2024 का, वो भी आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा। और आपके जो पेपर सोल्यूशंस है उस पर पूरा वीडियो लेक्चर्स है, तो ताकि आप उसको देख के समझ सको, तो ये भी आपको मिल जाएगा। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है, आप उसको देखिए, समझिए और ए टी के टी की एग्जाम की तैयारी कीजिए। लेकिन सबसे पहले आप जाइए कॉलेज में, पता कीजिए कि ए टी के टी के फॉर्म स्टार्ट है या नहीं है। और मैं बता दूं कि ये जो रिजल्ट्स देख रहे हो ये आप डाउनलोड कर सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है। और जो बच्चे पास हो चुके हैं उनका जो हार्ड कॉपी है वो जुलाई एंड तक आ जाएगा, ठीक है। एंड नेक्स्ट थिंग मैं बता दूं कि ये तो हो गया आपका सेमेस्टर सिक्स का। अब हम आते हैं सेमेस्टर फाइव पे। तो जो बच्चे सेमेस्टर फाइव के रिवैल्यूएशन केसेस का वेट करते हैं तो आपका जो वेटिंग है वो ख़त्म हो चुका है, क्योंकि Mumbai University ने यहाँ पे फर्स्ट हाफ 2024 का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया, लेकिन लेस क्वांटिटी में यहाँ पे डिक्लेयर किया हुआ। आप देख सकते हो यहाँ पे टोटल दो ही पेजेस हैं, मतलब यहाँ पे अब तक 66 रिजल्ट्स को ही डिक्लेयर किया गया है। क्लियर यहाँ पे? तो आप ये रिजल्ट्स को भी डाउनलोड कर सकते हो। और जो क्राइटेरिया अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में समझाया कि आपको थर्टी मार्क्स चाहिए, जिन बच्चों को थर्टी है वो बच्चे पास है, जिनको थर्टी नहीं है वो अनसक्सेसफुल क्राइटेरिया में, मतलब कि आपका भी ए टी के टी फॉर्म लगेगा और ए टी के टी फॉर्म के लिए आपको कॉलेज से कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। और मैं बता दूं कि आपके भी सेमेस्टर फाइव के जो पेपर सोल्यूशन है 2018 से 2018, 2019, 2022, 2023 अप्रैल नवंबर, ठीक है, मंथ के जो पेपर्स है उसके पेपर सोल्यूशंस आपको मिल जाएंगे, पेपर भी मिल जाएंगे पीडीएफ फॉर्मेट में, आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो ये हो गया आपका TYBMS SEM six और सेम फाइव का रिवैल्यूएशन केसेस के रिजल्ट्स का अपडेट। रिजल्ट्स को डाउनलोड कर लीजिए, देख लीजिए कि आप अनसक्सेसफुल क्राइटेरियाज में आते हो या सक्सेसफुल क्राइटेरियाज में आते हो। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। बने रहिए चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इसी तरीके से कंटिन्यूअसली अपडेट मिलता रहे। Thank you for watching.